राजनीती के बारे में सब कुछ अनिश्यत होता है इसमें एक रनीती से आप कुछ जंग हारते हैं तो उसी रनीती से आप कुछ लड़ाई फताय भी करते हैं लेकिन राजस्थान में कॉंग्रेस पार्टी इसका अपवाद है साल 2003 के विधान सबाद चुनाब में मिली हार के बाद से कॉंग्रेस यहां नित्रित्व के लिए जद्दो जहद कर रही है SME UPA के चेर परसन सोनिया गांधी ने इस वार जब राजस्थान के पुर्व मुख्यमंत्री अशोग गैलोट पर भरोसा जताया तो कॉंग्रेस को भी इस पर सहमती देनी परे हलाकि अशोग गैलोट के साथ साथ कॉंग्रेस सचिन पाइलट को भी लेकर चल रही है वजह साप है अनुभव और यूबा जोश अशोग गैलोट के पास राजस्थान में शाशन का अच्छा खासा अनुभव है तो सचिन पाइलट यूबा वोटर्स को आकरशित करते हैं यही वजह है कि कॉंग्रेस पूर्फ सियम अशोग गैलोट और प्रदेश कॉंग्रेस सध्यक्ष सचिन पाइलट के लिए फिल्डिंग कर रही है बता दे कि राजस्थान में साथ दिसंबर को वोटिंग होनी है कॉंग्रेस आला कमान को ये लगने लगा है कि पाँच राज्यम में राजस्थानी एक ऐसा राज्य है जहां पार्टी, सोशल सेक्टर स्कीम और सूखा प्रबंधन के मुद्दों पर चुनाब जीत सकती है क्योंकि मुख्यमंतरी रहते हुए अशोग गैलोट ने इस पर काफी काम किये थे यही वज़ा है कि सुनिया गांधी ने अशोग गैलोट पर भरोसा जताया अशोग गैलोट ने से उन्ठानवे से जोधपूर के सुर्दारपूर से बिधायक रहे है पहले ऐसी चर्चा थी कि वो इस वार का चुनाब नहीं लरेंगे पार्टी के एक हिस्से के राय थी कि मध्य प्रदेस फार्मलोए के तहट राजस्थान में भी इस वार वरिश्ट नेताओं को आगे न लाये जाए लेकिन सिर्ष नेत्रित्म को लगा कि राजस्थान में एमपी का फॉर्मिला अपलाई नहीं किया जा सकता राजस्थान में चुनाब के मुद्य मध्य प्रदेस के चुनाब मुद्य से अलग है इसलिए शिर्ष नेत्रित्म ने गहलोत का नाम आगे बढ़ाया पाटी अध्यक्ष राहूल गांधी ने अशोग गहलोत को सरदारपुर से चुनाब लड़ने के लिए राजी कर लिया राजस्थान में कॉंग्रेस के राजनीती में अब तक का सबसे बड़ा सवाल यह है कि अशोग गहलोत और सचिन पाइलट में सीम का चेहरा कौन है चुनाब खत्म होने तक यह सस्पेंस वरकारार रहने बाला है पाटे के संगठन महासचिव और पुरुफ सीम अशोग गहलोत तें बुद्धवार को खुद और PCC अध्यक्ष सचिन पाइलट के चुनाब लरने का एलान करते हुए प्रदेश की सियासित में फिर से हलचल पैदा कर दिये गहलोत सरदार पुरा से चुनाब लर रहे हैं जबकि पाइलट तोंग से चुनाबी मैदान में है दरसल अशोग गहलोत और सचिन पाइलट दोनों ही राजिस्थान में कॉंग्रेस के कददावर और लोग प्रिये नेता हैं दोनों ही नेता प्रदेश में मुख्य मंत्री पत के प्रमुख दावेदार भी है ऐसे में दोनों दिगज नेताओं का बिधान सबाद चुनाब में उतरने का फैसला काफी अहम हो सकता है प्रदेश में बीजेपी सरकार के खिलाफ जिस तरह से लोगों के वीच असंतोस है उसे कॉंग्रेस इसवार की चुनाब में पूरी तरह से भुनाने की कोशिस कर रही है एक तरफ जहां बीजेपी की ओर से बसंद्रा राजे पार्टी की निता है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस की ओर से अभी इस वात का एलान भी नहीं किया गया कि प्रदेश में पार्टी का मुख्यमंत्री पत का उम्मीदवार कौन है लेकिन जिस तरह से दोनों ही उम्मीदवारों ने चुनाब लड़ने का फैसला लिया है उसके बाद क्यास लगाए जा रहे हैं कि गहलोत और पाइलट दोनों ही मुख्य मंद्रे पद की रेस में बराबरी से बने हुए है पार्टी का कहना है कि अगर चुनाब में सभी समीकरिन सही बैठें और कॉंग्रेस की वापसी हुई तो CM का ताज किसके सर सजेगा इसका फैसला नतीजें आने के तुरंत बात कर दिया जाएगा हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे आप को गोगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं थैंक यू